दोस्तों नमस्कार, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे चतुर्भुज। और चतुर्भुज क्या होता है, चतुर्भुज के शीर्ष किसे कहते हैं, भुजाएँ क्या होती हैं, विकर्ण किसे कहते हैं और सम्मुख भुजाएँ किसे कहते हैं, अंतः कोण क्या होता है, बाह्य कोण क्या होता है, अंतः भाग किसे कहते हैं, चतुर्भुज का बाह्य भाग क्या होता है और चतुर्भुज के अंतः कोणों का योगफल कितना होता है और चतुर्भुज के प्रकार, ये हम चीज़ पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। तो फर्स्ट नंबर पर हम देखेंगे चतुर्भुज होता क्या है। तो चतुर्भुज देखो चार रेखाओं से बनी बंद आकृति। जिस प्रकार से हम कह दें कि त्रिभुज क्या होता है, तो त्रिभुज तीन भुजाओं से बंद आकृति होती है तो उसको हम त्रिभुज कहते हैं। तो उसी प्रकार से चतुर्भुज क्या है, चार रेखा खंडों से बनी बंद आकृति है ना, तो वो आपकी क्या है, चतुर्भुज हो जाती है। यानी चार रेखाएँ मान लेते हैं कि ये एक रेखा है और दूसरी ये रेखा है और तीसरी ये और चौथी ये, मतलब चार रेखाओं से बंद आकृति जो होगी वो क्या कहलाएगी, चतुर्भुज कहलाएगी। तो उसको हम चतुर्भुज कहते हैं। तो ये आप सिंपल सी परिभाषा याद रख सकते हैं। इसके बाद पढ़ेंगे शीर्ष। चतुर्भुज के शीर्ष क्या होते हैं। तो देखो ये चतुर्भुज बना हुआ है, चार भुजाओं से बंद आकृति है और लिखा है कि जिस बिंदु पर संलग्न भुजाएँ एक दूसरे को काटती हैं उसे शीर्ष कहते हैं। सिंपल सी परिभाषा आप लिख सकते हैं कि चतुर्भुज के शीर्ष किसे कहते हैं, है ना। तो संलग्न भुजाएँ यानी एक दूसरे से मिली हुई भुजाएँ जो होती हैं, संलग्न का मतलब होता है कि लगी हुई, स्पर्श करती हुई, है ना, जो एक दूसरे को काटती हों। तो देखो ये वाली भुजा मान लो कि ये ए डी रेखा है आपकी, तो ये ए डी रेखा आपकी और ए बी रेखा ये आके इस बिंदु पर मिलती है। तो जिस बिंदु पर मिलती हैं तो उसी को क्या कहते हैं, शीर्ष कहते हैं, है ना। तो उसी प्रकार से ए डी रेखा और डी सी रेखा एक दूसरे को इस बिंदु पर मिल, मिलाती है तो ये क्या हो जाएगा, शीर्ष हो जाएगा। तो जिस बिंदु पर संलग्न भुजाएँ एक दूसरे को काटती हैं उसे शीर्ष कहते हैं। जैसे ए बी सी डी ये शीर्ष आपके हैं, ए ये वाला शीर्ष, यानी कोने कह लो चाहे शीर्ष कह लो, दोनों तरीके से आप कह सकते हो। तो शीर्ष गणित की भाषा में शीर्ष कहा जाता है, है ना। तो नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट आपका दिया गया है भुजाएँ क्या होती हैं, संलग्न भुजाएँ। क्या संलग्न भुजाएँ क्या होती हैं? अब देखो परस्पर एक दूसरे से लगी आसन्न भुजाएँ, आसन्न या लगी हुई या संलग्न भुजाएँ, वो क्या कहलाएँगी, संलग्न भुजाएँ कहलाएँगी। तो संलग्न भुजाएँ क्या कहलाएँगी, एक दूसरे से लगी हुई। जैसे ये वाली भुजा हम कहें कि ए ए बी रेखा जो है आपकी वो किस रेखा से लगी हुई है, तो ए डी रेखा से हुई है। तो ए डी और ए बी रेखा ये क्या है, संलग्न भुजाएँ हैं। वही ए बी और बी सी रेखा क्या है, संलग्न भुजा है। तो जो एक दूसरे से लगी होती हैं रेखाएँ वो संलग्न भुजाएँ कहलाती हैं। इसी प्रकार से देखो तीसरा पॉइंट दिया गया है विकर्ण। अब विकर्ण क्या होता है, चतुर्भुज कोई भी हो चाहे त्रिभुज में भी कर्ण होती है, है ना। त्रिभुज में क्या होता है, कर्ण होती है, और चतुर्भुज में क्या होता है, विकर्ण होता है, है ना। तो इसमें देखो ये चतुर्भुज है और इसमें शीर्षों को मिलाने वाली जो रेखा होती है, सम्मुख सम्मुख शीर्ष, सम्मुख का मतलब सामने वाला है ना। जैसे बी लिखा है तो बी का जो सामने वाला बी ये शीर्ष है और इसके सामने वाला जस्ट सामने देखेगा तो डी वाला शीर्ष इसको दिखाई देगा, है ना, डी शीर्ष दिखाई देगा। तो ये बी का सम्मुख शीर्ष क्या है, डी है। तो बी और डी को मिलाने वाली जो रेखा होगी वो हमारी क्या होगी, वो हो जाएगी विकर्ण। वही बात ए आपका क्या है, ये आपकी क्या है, ए का सम्मुख जो शीर्ष है वो सी है, तो ए और सी जो रेखा होगी वो क्या होगा, विकर्ण होगा। तो ये विकर्ण भी आशा है कि समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, देखो सम्मुख भुजाएं क्या होती हैं, तो सम्मुख भुजाएं आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं, सम्मुख भुजाएं कहलाती हैं। जैसे हम कहें कि यहाँ पर देखो चित्र में ए डी ये सम्मुख है, मतलब सामने है बी सी के, है ना, तो ए डी सामने है बी सी के, तो ये सम्मुख भुजाएं हो गई। और दूसरी बात वही, अगर ए ए बी और डी सी ये दोनों आमने सामने हैं तो आमने सामने की भुजाएं क्या कहलाएंगी, सम्मुख भुजाएं कहलाएंगी, याद रखना है। इसके बाद देखो पाँच नंबर पे है अंतःकोण। अब अंतःकोण क्या होता है, तो कोई भी जब दो भुजाएं एक दूसरे को काटती हैं तो कोण बनाती हैं, है ना। अब देखो इसमें अंतःकोण हो जाएंगे, बाह्य कोण, दो कैटेगरी के कोण हो जाएंगे। तो सबसे पहले देखो नीचे जो है आपका चित्र दूसरा दिया गया है, इसको थोड़ा देख के समझते हैं किस प्रकार से अंतःकोण, बाह्य कोण और बाह्य क्षेत्र और अंतः क्षेत्र जो है समझेंगे। तो इसमें देखेंगे अंतःकोण, जो अंदर कोण बना हुआ होगा, मान लो कि ये कोण आपका पूछा जा रहा है, तो ये कोण आपका क्या होगा, अंतःकोण। जो बंद आकृति के अंदर कोण बनते हैं वो अंतःकोण कहलाते हैं, ध्यान रखना है। और साथ ही बाह्य कोण की बात करें तो अंतःकोण ये आपका हो जाएगा अंदर वाले कोण, है ना। तो इसको जैसे मान लो कि हमको ये वाला कोण दर्शाना है तो उसका नाम कैसे लिखोगे, ये रेखा आपकी दी गई है डी ए बी, तो आप लिख सकते हो कोण डी ए बी, ये आपका क्या है, अंतःकोण है, है ना। इसी प्रकार से इस कोण को लिख सकते हो बी सी डी, कोण बी सी डी, है ना। इस प्रकार से ये क्या है, अंतःकोण हो गए। बाह्य कोण, तो बाह्य कोण की बात करेंगे, देखो बाह्य कोण जो होता है वो जैसे कि मान लो कि कोण लिखा है डी ए बी, तो कोण डी ए बी का जो बाह्य कोण होगा तो ये वाला हम कह सकते हैं, ये वाला कोण आपका क्या है, बाह्य कोण है। ये वाला कोण हम बाह्य कोण कह सकते हैं, है ना। यानी जो चतुर्भुज बना है उसके बाह्य क्षेत्र में जो कोण स्थित होता है वो क्या होता है, बाह्य कोण कहलाता है। इसी प्रकार से देखो जो कोण आपका ये वाला दिया गया है, ये वाला अंतः कोण, इसके बाह्य कोण कौन कौन किससे हो जाएंगे, तो इसके कोण आपका ये वाला हो सकता है। यानी जैसे ये रेखा आपकी गई तो इससे जो मिला हुआ कोण होगा, जैसे ये वाली, इस ये वाला कोण बन रहा और साथ में ये वाला कोण, तो ये बाहरी क्षेत्र में हो गया और ये आंतरिक क्षेत्र में हो गया, तो ये बाह्य कोण कहलाएगा और ये आंतरिक कोण कहलाएगा। तो इसी प्रकार से देखो ये वाला भी बाह्य कोण आपका हो सकता है, है ना। तो ये हो गए बाह्य कोण। तो अंतः कोण और बाह्य कोण में आशा है कि समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, देखते तो अब बहिर्भाग और अंतःभाग। तो जो भी चतुर्भुज का अं-, अंदर एरिया होगा यानी अंतः क्षेत्र जो होगा वही अंतः भाग कहलाएगा। चतुर्भुज की जो बंद आकृति है उसके अंदर का जो भाग होगा तो अंतः भाग। मान लो कि अगर कोई वस्तु इसके अंदर रखी है, चतुर्भुज के अंदर रखी है, तो वो आपके अंतः भाग में होगी, और जो चतुर्भुज के बाहर है तो बाह्य भाग में होगी। तो ये भी आपको सिंपल से समझना बात है। इसके बाद देखो चतुर्भुज के अंतः कोणों का योगफल। तो चतुर्भुज चार भुजाएं होती हैं, चतुर्भुज के अंतः कोणों का योगफल कितना होता है? तो चतुर्भुज के अंतः कोणों का योगफल होता है तीन सौ साठ अंश। कितना होता है? तीन सौ साठ अंश होता है। चतुर्भुज के अंतः अंतः कोण कौन कौन से? देखो चार कोण अंतः कोण होते हैं, चारों कोणों पर एक एक कोण होता है, तो चार कोण इनके सबके योग कितने होंगे? तीन सौ साठ अंश होंगे। फिर इसके बाद देखो चतुर्भुज के प्रकार, और इसमें एक बात और ऐड कर लो कि चतुर्भुज के अंतः कोणों का योगफल तो तीन सौ साठ होता है, लेकिन चतुर्भुज जो होता है किसी भी चतुर्भुज के किसी एक कोण का मान एक सौ अस्सी अंश से अधिक नहीं होता है, ये ध्यान रखना है। किसी भी कोण का एक सौ अस्सी से अधिक मान नहीं होगा। आगे इसे चतुर्भुज के प्रकार में अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो नेक्स्ट दिया गया है दस नंबर पॉइंट चतुर्भुज के प्रकार। तो चतुर्भुज के प्रकार में पहला प्रकार जो दिया गया है उत्तल चतुर्भुज। कौन कौन से? उत्तल चतुर्भुज। इसे प्रत्येक, इसमें जो है प्रत्येक कोण एक सौ अस्सी अंश से कम होता है। प्रत्येक अंतः कोण क्या होगा? एक सौ अस्सी अंश से कम होगा। कोई भी अंतः कोण एक सौ अस्सी अंश से अधिक नहीं होगा। देखो चित्र में देखते दिखाते हैं हम आपको। ये देखो चित्र है आपका बना हुआ है, इसमें ये आपका क्या है? उत्तल चतुर्भुज है। क्या है? उत्तल चतुर्भुज। और हम ज्यामितीय में केवल और केवल उत्तल चतुर्भुज का अध्ययन करते हैं, अवतल चतुर्भुज का नहीं करते हैं। तो ज्यामितीय गणित में हम उत्तल चतुर्भुज का अध्ययन करते हैं। उत्तल चतुर्भुज में क्या है? इसमें प्रत्येक कोण, प्रत्येक अंतः कोण एक सौ अस्सी अंश से कम होता है। यानी जो ये आपके अंतः कोण दिए होते हैं ये एक सौ अस्सी अंश से सदैव कम होंगे, तभी आपका क्या होगा? ये उत्तल चतुर्भुज बन पाएगा। वही बात हम जब दूसरा जो प्रकार है आपका अवतल चतुर्भुज, दो प्रकार के चतुर्भुज हमने बता दिए, उत्तल चतुर्भुज और अवतल चतुर्भुज। अवतल चतुर्भुज में क्या होता है कि यदि किसी चतुर्भुज का कोई कोण एक सौ अस्सी अंश से बड़ा हो जाता है तो उसे अवतल चतुर्भुज कहते हैं, है ना। अवतल चतुर्भुज किसे कहते हैं? अगर चतुर्भुज का कोई अंतः कोण एक सौ अस्सी अंश से अधिक हो जाता है तो वह अवतल चतुर्भुज कहलाता है, ये ध्यान रखना है। देखो चित्र नंबर दो में देखो क्या दिया गया है, ये वाले देखो, ये वाला कोण तो एक सौ अस्सी अंश से कम है, ये भी कम है और ये भी कम है। साथ में जब ये वाला कोण देखो तो देखोगे तो एक सौ अस्सी से ज़्यादा हो जाएगा। तो ये चौथा कोण जो दिया गया है आपका एक सौ अस्सी अंश से ज़्यादा है। तो कभी भी जब एक सौ अस्सी अंश से ज़्यादा हो जाए कोण तब क्या कहलाता है? अवतल चतुर्भुज कहलाता है। और इस अवतल चतुर्भुज का जो अध्ययन है हम ज्यामिति गणित में नहीं करते हैं। तो कैसी लगी वीडियो? अगर अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और साथ ही एक प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।